कि हैलो दोस्तो आज मैं बात करने जा रहा हूं कि डोगा के एक ऐसी सीरीज के बारे में जोकि बौर्ण बलड टाइप कॉमिक्स का ही पार्ट है मझा पार्ट ने उस कैटिग्रय में आती है उस सीरीज का नाम है वफा सीरीज और ये दो पार्ट की सीरीज है और एक बाद और आपको पता है ही कि मेरे पास इसका जो फर्स्ट पार्ट है उसका ओरिजिनल प्रिंट मेरे पास अल्रेडी था पहले में आपको पार्ट के नाम बतायता हूं फर्स्ट पार्ट का नाम है वफा सेकेंड पार्ट का नाम है वफादार और इस डाइजस्ट को मनिश गुपता जी ने प्रिंट किया था हाला कि बॉर्न इन ब्लट कैटिगरी की और भी कॉमिक्स रिप्रिंट हुई थी कि शायद आर सी एस जी या आर सी एम जी ने प्रिंट की थी मुझे अच्छे से याद नहीं है लेकिन हां दोनों में से जो यह सीरीज है वो किसी ने भी प्रिंट नहीं की हालाग एक चीज़ दो बताना चाता हूं कि जिस वक्त मैंने इसका ओरिजनल पार्ट खरीदा था उस वक्त जो फर्स्ट पार्ट यह था यह मतलब एक किरियर कॉमिक थी और इसका जो सेकेंड पार्ट है वह इसली कहीं पर भी अवेलेबल था ओन्लाइं स्टोर पर लेकिन प्रिजेश आख्यार शॉपिंग करता निका तो कभी इसका सेकंड पार्ट मैं खरीद नहीं पाया तो काफी लंबे टायम तक मैंने इसके सेकंड पार्ट का वेट किया हालाके कोई भी रात तो मैं जुरूर सेकंड पार्ट खरीद आखरिदा ऑर अफकोर्स मरेशूथा जी इने इस सीरीज को डेस्ट में लाए और सस्ते में लाए ने तो आर से एस जी आर से एम जी अगर रिप्रिंट करते तो साइज नॉर्मल हो तो कॉमिक्स का जिसका अपने एक अलगी मज़ा है पर जो भी ठीक है मैं लोग कोई भी अगर लाता तो मैं जूरू खरता अब मैं इस सीरीज है तो अफकोर्स कि इसमें वैसे कुछ ताम जाम देखने हो मिलेगा बस एक और एक बस यह है कि एक लड़की है जिसका नम वफा है और वो दावा करती है कि वो एक मशूर फिल्म एक्टर की पतनी है लेकिन बाद वही है कि जो फिल्म एक्टर होता है वो इस चिसको म पूटी कहानिया बनाती है तो सारी स्टोरी इसी के रिवोल घुमती है और स्टोरी मुझे काफी अच्छे लगी बस इसको एंडिंग थी वो थोड़ा सा हलका लगा मुझे लेकिन जो बाकि स्टोरी है वो काफ़ा मुझे अच्छे लगी और एक चीज़ यह कि इसका आटोक भले ही उतना इंप्रेसिव ना हो हलांकि कुछ-कुछ जगह पर इसका आटोक अफिज़ा शांदर लगता है लेकिन इस सीरिस के सबसे जो खास बात है मैंने फास्ट फॉरवर्ड कोमिक्स के उपर वीडियो बनाई थी तो उसमें भी मलब कलरिंग काफ़ी जबरलस थी हालांकि आटोक इतना अच्छा नहीं तो लेकिन हाँ कलरिंग बड़ी प्यारी थी ठीक वैसा ही मतलब इस सीरिस में भी है कि कलरिंग बड़ी प्यारी की गई है इसमें आपको थोड़े बहुत कॉमेडी एलिमेंट्स मिलेंगे जो की डोगा कॉमिक्स में अकसर होता ही रहता है कि मुझे आटोक अब अब आवरेज लगा जो कलरिंग है वह मस्त लगी थी काफी खुबसूरत लगी थी कि स्टोरी अच्छी है लेकि बस वह है कि जो लास्ट पोर्शन है स्टोरी का वो थोड़ा सा मुझे वीक लगा मैं उसको अच्छे से मेरे ख्याल से और किया जा सकता था लेकि मुझे इस बात की खुशी है कि कोई तो इस सीरिस के सेकेंड पार्ट को रिप्रेंट किया हाला कि मुझे इस सीरिस को डेश के फोम में खरिदना पड़ा और हां अगर आर्से एस जी आर्सेम जी लाते तो तक्रीबन उसी रेट भी मिलती मुझे ये कोमेक्स आप खुश देर सकते हो कि कलरिंग बहुत ही ज़ादा जबरदस्त है वसे यही कहूंगा कि अगर आप डोगा फैन हो तब आपको डेफिनेटली यह सीरिस खरदी नहीं चाहिए अगर यह अभी तक अवेलिबल है तो अगर आप नहीं अगर आप डोगा फैन नहीं भी हो और अगर अगर आप एक एक फन टाइम एंट्रेंटमेंट वाली स्टोरी को इंजोई करने चाहते हो तब भी आप इस सीरिस को खुरी सकते हो और जैसे मैंने बताया कि मेरे पास इस कॉमिक का फर्स्ट औरिजिनल पार्ट है फर्स्ट पार्ट है अफ्कोर्स की थोड़ बहुत डिफ्रेंसिस देखने को मिली जाएंगे अगर कभी टाइम मिल ला तो मेरे पास जितने भी मला डबल कॉपीज आए कोमिक्स की मैं सभी की उपर एक हैल्दी कंपेरेजिन वीडियो लाओंगा अगर कभी टाइम मिला तो हालाकि जो मेरे पास और प्रिंट है इसका भी जो मिलब प्रिंटिक क्वालिटी सब कुछ बहुत शांदार है और जैसे मैं बताया था कि जिसकते को में खरीदी थी तो यह फर्स्ट पार्ट रेयर पार्ट था सेकेंड पार्ट इसली अवेलेबल था पर वह बात है कि सेकेंड पार्ट भी उसक्त जाया लंबे समय तक अवेलिबल रहा नी अब उसक्त ओल्लाइन शोपिंग करता होता तो मुझे डेस्ट रिजने की जुरती ना पढ़ती मतलब कहने का मतलब यह है कि मतलब यह से वह ने ब्लड कैटिकरी की यह कॉमिक है हमको पता है कि उस वक्त ऐसी कदरिंग हुआ करते थी चाहें आप नगायन सीरीज ले लो चाहें आप जो फास्ट फॉर्ट होगी कॉमिक का मैं ऐसी कॉमिक के जो कलरिंग है वो काफी शांदार के गए थे और इसमें मुला क्रेटिस दी गए हैं जिसमें रंग और सुलेक सुनील पांड़ी जी ने की है इफेक्ट डाले है सुरीष जी ने आटो दिलदीव सिंग जी कहा है मुला अगर आपके खिलित्ते हो तो आप कुछ स्टोरी को शायदा इंजॉय करो ना करो आटों के इंजॉय करो ना करो लेकिन कलरिंग को आप खुब इंजॉय करोगी और एक बात और मैं आप लोगों के शाथ शेयर करना चाहता हूं कि जैसे आप यह लिस्ट देख पा रही हो जिसमें डोगा की 32 कोमिक्स आई थी यह उनकी लिस्ट है जिनमें से काफियो डैस्ट के फॉम में आभी चुकी ऐसे करफ्यू है करफ्यू यह है डोगा मैं हूँ डोगा अद्रक चाचा, गैंडा, चोर सिपाही, इंस्पेक्टर चिता, कुता फोज, मुकाबला, बुल्डोग, हडताल, डोगा जिन्दाबाद, बिच्छू, आखरी गोली, डोगा और जबरा, सूपर बोई, गोल्डन हत्यारा, कुता राज, जबरदस्त, निशानत दिल बुबो, तंदूर, मगरमच, चीक, डोगा चीक, लोमडी, काली विद्वा और खराब कानौन, ये तो मलब डोगा वन से लेके डोगा 10 तक की कॉमिक्स की लिस्ट है, और काफी मलब अराउंड 10-11 सालों से डोगा 11 के ओपर काफी चर्चे थे, जिनमें 8 कॉमिक्स शामिल हो ती, जो थी कायर, हाथ और हथियार, मारा गया डोगा, मरेंगे डोगा के दुश्मन, हैडलाइन, मिरित्यूदाता, ट्रॉम्बे ट्रिक, डोगा को गाड़ो, उनफोर्चनेटली ये आर्ट कॉमिक्स का डेस्ट कभी आ नहीं पाया, हराकि RCS जिनमें आर्ट कॉमिक्स को र वैलेंटाइन, इन तीन कॉमिक्स का डेस्ट मनीश गुपतर जी ले आ चुके हैं, उसके बाद हेराम, टॉर्चर जलिया वाला, इन तीन कॉमिक्स का भी डेस्ट मनीश गुपतर जी ला चुके हैं, उसके बाद कॉमिक्स आती है, आज मत जा, जरा बचके, चार किलोमेटर अगे बॉडिगार्ड और वर्देवाला डोगा ये ये पांच कॉमिक्स अभी तक आई नहीं है बिग्ग डोगा मुंबई कबाब रेस हर मौड पर खड़ा है डोगा इन 4 कॉमिक्स का डैस्ट आ चुका है है एलाइन डोगा हाजिर है जान जोखी में ये तीन कॉमिक्स का डै अगर मनीश गुपताजी चाहें तो In The zh i8 अगर सकती है goo एडंसे उसस हो एक पांच अगहलाक्ष अगर अदो इसलिए में आज एकपोटाजी करे इस तरफ तर डोगा के जो 64 या उससे जादा पेजिस वाली कोमिक हैं उनकी लिस्ट है हलां कि मुझे पता है कि यह नहीं है क्योंकि इसमें कुछ यह 2-1 कोमिक्स का नाम शामिल है लेकिन मल्टिस्टार कोमिक्स का नाम बिल्कुल भी शामिल नहीं है जो की होनी चाहिए थी बस यह करना चाहता था कि सिर्फ 2 डेस्ट की कमी ओर है तो सभी 32 वाली पेजिवाली कोमिक्स कवर हो जाएंगी वैसे भी जो डोगा 11 है वो पिछले 10-11 सालों से पेंडिंग पर पड़ी है अगर यह आच्छा है आर्सी अजी नहीं से क्लेक्ट एडिशन ला दिया सिंगर शॉट में कोमिक को रिलीज भी कर दिया देगे मुझे पता है कि अगर डोगा 11 अगर चपती है तो लोग इस डेस्ट को खुशी खुशी लेंगे और आठ कोमिक्स हैं 32 पेजिस वाली कोमिक्स हैं टोटल 256 पेजिस होंगे डेस्ट में जो किसली अराम से डेस्ट आ सक अगती है और जो लोग है में इतना जो डेस्ट को पसंद करते हैं वह तो वैसे भी डोगा 11 को जट से लेही लेंगे क्योंकि डोगा 11 अपने टाइम में बहुत ज़्यादा मलब फेमस विशे रहा है होप सो कि मने शुकता जी डोगा 11 पुछापे ओर है जो पांच कोमिस से उनकी कोमिस के डेस्ट को भी लाएं बाकी देखते हैं क्या होता है तो ठीक है दोस्तो आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही मिलता हम आपसे नेक्स टीडियो में तिल देन बाई और ठीक यू फो वाचिन दिस वीडियो